नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है NEET की डेट आने के बाद में आप लोगों ने अपनी तैयारी को और जोरों शोरों से बढ़ा दिया होगा। तो NEET की डेट आने पर या NEET का फॉर्म रिलीज होने पे जो सबसे बड़ा सवाल बच्चे के मन में आता है कि सर Physics, केमिस्ट्री और बायो में मुझे कहीं से most important topics, most important chapters या चैप्टर का वेटेज पता चल जाए। तो मैं आपका अपना प्यारा शुभम पालीवाल आज आपके लिए यही टॉपिक्स Physics चैप-, Physics के चैप्टर वाइज वेटेज के साथ लेकर आया हूं। तो Physics के आज हम डिस्कस करेंगे कि कौन से NEET के मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड वेटेज वाले टॉपिक्स हैं। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। शुरुआत करने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि वीडियो के मैंने दो पार्ट बनाए हैं। पहले स्टार्टिंग के 5-7 मिनट में हम डिस्कस करेंगे कि कौन से चैप्टर से जिनके क्या वेटेज है, मतलब कि लास्ट ईयर कितना वेटेज था, क्या एक्सपेक्टेड है इस साल, और साथ ही साथ फिर वीडियो के सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊंगा हर एक चैप्टर में कौन सा टॉपिक पढ़ना है आपको ज्यादा फोकस के साथ। और इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट सी इंफॉर्मेशन भी मैं आप लोगों को दूंगा उड़ान बैच के बारे में, और उस बैच में आपको 3 दिन का फ्री ट्रायल भी मिल रहा है, तो उसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस पर क्लिक कर लीजिए। बाकी और जानकारी मैं वीडियो में आपको दूंगा। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। हम शुरुआत करेंगे कि neet 2022 का जो पेपर हुआ था, मतलब लास्ट ईयर जो पेपर हुआ था, उसमें किस पोर्शन से कितने क्वेश्चंस आए थे। तो पोर्शन मतलब जैसे सबसे पहले मॉडर्न Physics एंड इलेक्ट्रॉनिक्स। आपको अगर Physics में बढ़िया नंबर लेकर आने हैं तो ये वो चैप्टर है जो है कम में बम। कम में बम मतलब ये है छोटे छोटे से चैप्टर और इनसे बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। आप अगर इन मॉडर्न Physics और इलेक्ट्रॉनिक्स के चैप्टर्स को देखो तो इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब सेमीकंडक्टर, अर्धचालक, तो अर्धचालक में और इसके अलावा मॉडर्न Physics, मॉडर्न Physics में कौन कौन से चैप्टर आएंगे? प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं द्रव तरंगे, साथ ही साथ नाभिकीय और परमाणु। ये 4 चैप्टर आप अगर डिटेल में हर एक चीज बारीकी से पढ़ते हो और अगर आप इनकी डेढ़ डेढ़ घंटे की भी क्लास लेते हो, 2 हफ्ते में खत्म होते ही है। और अगर आप इनका रिवीजन करेंगे या कुछ से सेल्फ स्टडी से पढ़ रहे डे, आप अगर चाहते नहीं एक ही बार में पढ़ना है पूरा चैप्टर मुझे, तो ये पूरे चैप्टर आप 3 से 4 दिन में बहुत बढ़िया तरीके से मास्टरी हासिल कर सकते हैं। और ये आ-, आए थे 8 सवाल इन दो च-, इन अगर मैं 3 और, अ, एक चैप्टर देखूं तो 4 चैप्टर से 8 सवाल। और वहीं अगर मैं दूसरी जगह देखूं जैसे मैकेनिक्स है ना, मैकेनिक्स कौन सा पोर्शन है? मैकेनिक्स है हमारा, मैकेनिक्स वाला पोर्शन, मैकेनिक्स मतलब क्लास 11th के स्टार्टिंग के सारे चैप्टर्स, मतलब स्टार्टिंग के चैप्टर सर कौन कौन से हो गए? सबसे पहले सरल रेखा में गति, फिर उसके बाद में समतल में गति, साथ ही साथ उसके बाद में न्यूटन की गति के नियम, कार्य ऊर्जा शक्ति, बड़े बड़े चैप्टर्स, बड़े बड़े चैप्टर्स।
तो अगर मैं इन सारे चैप्टर्स को देखूं तो, और साथ ही साथ इसमें घूर्णन गति, घूर्णी गति भी आएगा, फिर गुरुत्वाकर्षण भी आएगा, तो छह बड़े बड़े चैप्टर्स हैं इनमें और इनसे आए हैं तेरह सवाल। तो आप समझ रहे हो, अगर आपको इसको डिटेल में पढ़ना है तो आपको कम से कम, अगर आप डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस करो तो आपको कम से कम दो हफ्ते का समय चाहिए, दो से ढाई हफ्ते का समय मिनिमम, बढ़िया प्रैक्टिस कर लीजिए। उससे आए तेरह और यहां चार दिन में मिल रहे आठ सवाल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, ध्यान रखना। साथ ही साथ इसके अलावा मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म मतलब कि चुंबकत्व वाला सेक्शन, चुंबकत्व में हम एक धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र, गत एक जो आवेशित कण है वह चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान होता है, वो वाला पोर्शन, साथ ही साथ चुंबकत्व का पोर्शन। इसके अलावा ये हमने आगे चलकर इसी चैप्टर में पढ़ते विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, और इसके अलावा हम जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म देखते हैं वो पूरा पोर्शन, पूरा पोर्शन जो है वो मैग्नेटिज्म के अंदर आता है। ठीक है, आप मतलब यहां पर ऐसा मान सकते हो कि मैंने एसी करंट के क्वेश्चंस भी इसी में लिख दिए है ना, एसी करंट के। तो इससे सात सवाल आए थे neet 2022 में। साथ ही साथ इलेक्ट्रोस्टैट्स और इलेक्ट्रिसिटी, ये कौन सा है? स्थिर विद्युतिकी, संधारित्र और विद्युत धारा, इनसे 11 क्वेश्चन आए थे, है ना। तो ये वाला पोर्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत हैवी वेटेज वाला है। इसके अलावा ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स में कौन कौन से चैप्टर्स आएंगे? ऑप्टिक्स में आपके दो चैप्टर आएंगे, किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी, इससे चार। ये चैप्टर, ये दो चैप्टर है मात्र, इसमें से भी किरण प्रकाशिकी काफी बड़ा चैप्टर, उसके आप अगर फॉर्मूले फॉर्मूले देखो तो आप दो से तीन दिन के अंदर फॉर्मूले और उसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो, और इससे आएंगे आपके चार सवाल। साथ ही साथ वेव्स एंड एसएचएम, है ना, सरल आवर्त गति और आ, साथ ही साथ तरंगे, इनसे आए थे तीन सवाल। और लास्ट में हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, उष्मगतिकी और इससे जुड़े इसके आसपास के चैप्टर्स, उनसे आए हैं चार सवाल। अभी चिंता ना करो, मैं आपको हर एक चैप्टर को और डिटेल में भी इस वीडियो में बताने वाला हूं कि हर एक चैप्टर का कौन सा पोर्शन आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसकी पीडीएफ भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा। इसके अलावा अब हम ये बात करते हैं कि पिछले कुछ सालों में किन चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए हैं, है ना। मतलब मैं एवरेज लगा रहा हूं पिछले तीन चार साल का एवरेज है। तो पिछले तीन चार साल में एक सवाल जो है वो यूनिट एंड डायमेंशन से हंड्रेड परसेंट आ रहा है, किन्हीं साल दो भी आए हैं, मैं एवरेज बात कर रहा हूं। साथ ही साथ इसी प्रकार से काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स की अगर हम बात करें तो इसमें मोशन इन स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा में गति और समतल में गति, इनसे इन दोनों को मिलाकर आप तीन क्वेश्चन बोल सकते हो। इन दोनों को मिलाकर दो से तीन सवाल आप बोल सकते हो, इससे ज्यादा सवाल नहीं आए हैं कभी भी neet में।
इसके अलावा गति के नियम, गति के नियम से भी पिछले तीन चार साल में देखिए तो दो से तीन सवाल है। साथ ही साथ कार्य ऊर्जा शक्ति से दो सवाल। इसके अलावा अगर हम रोटेशनल की बात करें, जैसे मैंने आपको ये जो मैकेनिक्स बोला था, मैकेनिक्स के जो बारह सवाल मैं आपको गिना रहा था वो यहीं से आएंगे सारे, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन है ये मैकेनिक्स के बारह सवाल बनाएंगे। तो रोटेशनल मोशन, घूर्णी गति से भी दो से तीन सवाल। इसके अलावा ग्रेविटेशन से दो सवाल। ग्रेविटेशन भी एक इंपॉर्टेंट, गुरुत्वाकर्षण इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, ये छोटा होता है, आसान होता है, इससे सवाल जरूर आता है। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रॉपर्टीज की, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड, फ्लूइड और थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, तो अगर मैं ठोसों के यांत्रिक गुण और इसके अलावा तरलों के यांत्रिक गुण की बात करूं तो इन दोनों से एक एक सवाल आता है। छोटे चैप्टर होते हैं, फॉर्मूला बेस्ड होता है। वैसे इसमें जेईई मेंस एडवांस में बहुत टफ क्वेश्चंस बनते, लेकिन NEET लेवल पे इजी फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इसमें। इसके अलावा अगर हम थर्मल प्रॉपर्टीज की बात करें या तापीय गुणों की बात करें तो इससे भी एक सवाल हम देख रहे हैं, एक से दो सवाल, किसी साल दो सवाल, किसी साल एक सवाल आ रहा है। इसके अलावा ऑसिलेशन से भी एक से दो सवाल, वेव से भी एक या दो सवाल, थर्मोडायनामिक्स ऊष्मागति से भी एक या दो सवाल के करीब आते हैं, और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, ठीक है, तो गैसों का अणुगति सिद्धांत, इससे भी एक सवाल आता है। क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर्स देख लेते हैं। तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब पहला चैप्टर, ये जो ये चैप्टर की नेम है एनसीईआरटी के हिसाब से लिखे हुए आपके, तो पहले चैप्टर से भी आप एक से दो सवाल, इलेक्ट्रिक कैपेसिटर से भी एक से दो सवाल, करंट इलेक्ट्रिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, इससे तीन से चार सवाल आते ही आते हैं। साथ ही साथ साथ ही साथ गतिमान आवेश और चुंबकत्व, इससे भी दो सवाल आते ही आते हैं। इसके अलावा हम मैग्नेटिज्म एंड मैटर, जो हमारा एक और छोटा सा चैप्टर होता है जिसे बहुत लोग ऐसे दुत्कार देते कि भैया इसे ना पढ़ो। हाँ, उसे ना पढ़ो भले, लेकिन उसमें <clears throat> जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जो उसके इंपॉर्टेंट छोटे छोटे से फॉर्मूले हैं, वो जरूर पता होना चाहिए। उससे बहुत बेसिक थ्योरेटिकल आसान सवाल आ रहा है पिछले तीन चार साल से, ठीक है। <clears throat> उसमें यही पूछ लेंगे कि डिप एंगल पॉजिटिव नेगेटिव कब होगा वगैरह, एक नंबर एक क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन। <clears throat> इसके अलावा इलेक्ट्रोमैग्नेट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, एक सवाल, अल्टरनेटिंग करंट प्रत्यावर्ती धारा से भी एक आधा सवाल, विद्युत चुंबकीय तरंगे, हाँ ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर, इससे भी एक सवाल आता है और इजी क्वेश्चन आएगा। साथ ही साथ जैसे मैंने आपको बताया किरण प्रकाशिकी से दो, तरंग प्रकाशिकी से एक सवाल, तो इन दोनों चैप्टर को मिलाकर तीन से चार सवाल आते ही आते। तो ये वाले जो पोर्शन है ना, देखो क्लास ट्वेल्थ के जो आखिरी के चैप्टर से अगर ये अच्छे से आप कर लेते हो ना, तो आपके तीन से चार सवाल यहां से बन जाएंगे। आपके ये पूरे मॉडर्न Physics मिलाकर, पूरा मॉडर्न Physics मिलाकर, ये पूरा मॉडर्न Physics है, तो इसमें कितने हो जाएंगे सर, यहां से दो, दो और दो चार, चार और पांच सवाल मैं मान लेता हूं, पांच से छह सवाल, और तीन से चार सवाल इससे, तो मैं ऐसा मान सकता हूं कि सर यहां से 10, 10 से 10 और 3 है ना, मतलब 12 या 13 सवाल मिनिमम आप बढ़िया कर सकते हो। मतलब 45 सवाल जो आएंगे उन 45 सवालों में से आपके 12 से 13 सवाल या शायद उससे भी ज्यादा सवाल आप 100% मिनिमम 12-13 सवाल आप इतने पोर्शन से निकाल सकते हो। और इसे करने में मेहनत कम लगती है और जल्दी रिजल्ट दिखता है Physics में। क्लियर है? तो ये मैंने आपको चैप्टर वाइज भी एक्सपेक्टेड क्या है वो बताया। इसके अलावा एक छोटा सा प्यारा सा मैंने डायग्राम देखा, तो ये आप ऐसा व्हील के हिसाब से समझ सकते हो कि कौन से पोर्शन से ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और अब मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि हर एक चैप्टर में से कौन कौन से इंपॉर्टेंट से टॉपिक है जिनको आपको ज्यादा फोकस लाइट में रखना है और जिससे सवाल आते हैं। देखो क्या होता है कि कभी कभार बच्चा पूरा चैप्टर पढ़ लेता है और पूरे चैप्टर में जो पढ़ना था वो छोड़ देता है, फिर बोलता है अरे सर इसका तो सवाल ही नहीं बना NEET में। क्यों? क्योंकि जो इंपॉर्टेंट था वो तो तूने छोड़ दिया, बाकी दूसरी चीजें पढ़ ली बहुत सारी। तो वो हर एक चैप्टर में कौन से टॉपिक पे ज्यादा ध्यान देना है वो भी मैं आपको अब बताने वाला हूं। उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन, हमने Doubtnut पर neet 2023 के लिए UDAAN 2.0 बैच ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है। इसकी जो क्लासेस है वो आपकी 26 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। आप इस बैच का 3 दिन का फ्री ट्रायल ले सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक डलवाई है, आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे, आप थ्री, 3 दिन के फ्री ट्रायल के लिए एलिजिबल होंगे। अगर आप ट्रायल नहीं लेना चाहते, आपको पता है कि हाँ सर मुझे 100% तरीके से NEET निकालना है, मैं ट्रायल वायल के चक्कर में नहीं पड़ रहा हूं, जिंदगी में ट्रायल थोड़ा ना लेते रहूंगा कि सर एक बार करके देखता हूं हुआ नहीं हुआ, मुझे तो करना है सर। तो अगर करना है तो उसके लिए मैं आपको आपके फैकल्टी से मिलवा देता हूं ना। तो आपको Physics मैं पढ़ाऊंगा, बायोलॉजी पार्थ सर पढ़ाएंगे आपके, केमिस्ट्री कामेश सर और मनीष सर मिलकर आपको पढ़ाएंगे बेटा। इसके अलावा इस कोर्स में आपको डेली लाइव इंटरैक्टिव क्लासेस मिलेंगी, मतलब वन टू वन इंटरेक्शन होगा। जो भी क्लासेस चलेंगी उसके कमेंट्स हमारे सामने रहेंगे, आप कुछ भी टाइप करोगे, कुछ भी उधर से कमेंट भेजोगे वो हम तक पहुंचेगा, उसका रिप्लाई तुरंत लाइव क्लास में दिया जाएगा। इसके अलावा आपको टीचर्स नोट्स, मतलब जो हम पढ़ाते हैं जिस बुक से, बच्चे बोलते हैं कौन सी किताब से पढ़ा रहे हो सर, ऐसा कोई किताब नहीं होती है ना, हर किताब या बहुत सारी किताबों का मिल, मिला हुआ, ऐसा मान सकते हो इसके पहले हमने जहां जहां पढ़ा था वहां का पूरा मटेरियल मिला जुला होता है, तो उस सबको कलेक्ट कर कर स्पेशल नोट्स बनाए हैं हम लोगों ने आप लोगों के लिए। तो वो स्पेशल नोट्स भी आपको मिलेंगे। उन नोट्स के अंदर थ्योरी भी होती है, एग्जाम्पल्स भी होते हैं, एक मॉड्यूल की तरह होता है वो। साथ ही साथ डेली होमवर्क प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, होमवर्क के अलावा एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मॉड्यूल फॉर्म में हम आपको देंगे।
और साथ ही साथ ये सब ऐप में मिलेगा आपको, है ना। और इसके अलावा टीचर स्लाइड्स जो भी यहां पर लिखा जाएगा वो एग्जैक्टली ऐसा कैसा, ताकि आप अगर क्लास के दौरान नहीं लिख पाए तो बाद में लिख सकते हैं। इसी के साथ साथ बेटा आपको वीकली टेस्ट या आपको हर हफ्ते टेस्ट भी मिलेगा, हर चैप्टर का भी टेस्ट मिलेगा कि आप इस चैप्टर में कितना स्ट्रांग है। और उसके अलावा हम आपको फुल सिलेबस टेस्ट वगैरह भी प्रोवाइड करवाएंगे, पार्ट वाइज टेस्ट वगैरह भी होंगे। तो ये पूरा बैच जो आपको केवल 26 दिसंबर तक टू ट्रिपल नाइन में मिलेगा। और इसे ज्वाइन करने के लिए आप सीधे 01247158250 पे मिस कॉल दे सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। चलिए, तो मुझे उम्मीद है ये इंफॉर्मेशन आप सभी को काम आएगी और आप अपनी NEET की तैयारी को सीरियसली जरूर लेंगे। अभी हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और इस वीडियो के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं। मैं अब आपको यहां पर कुछ ऐसे टॉपिक्स बताऊंगा या हर एक चैप्टर में से वो टॉपिक बताने जा रहा हूं जिससे शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं। जैसे सबसे पहले मात्रक और मापन। मात्रक और मापन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पूरा चैप्टर सबको अच्छे से करना है। एक दो से दिन, दो से तीन दिन का अगर आप इसको एक बार समय दे दोगे तो चैप्टर आपका क्लियर हो जाएगा। और इसमें विमीय विश्लेषण, त्रुटि और अल्पतमांक, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। साथ ही साथ सरल रेखा में गति, सरल रेखा में गति से एक आधा ही सवाल आता है। जो ज्यादा हाई वेटेज वाला चैप्टर है उनके आगे मैं एक स्टार भी लगाते जाता हूं कि इन्हें आपको ज्यादा अच्छे से करना है, ठीक है। और सरल रेखा में गति, ये वाला जो चैप्टर है इससे एक आधा सवाल, सरल रेखा में गति और समतल में गति या द्विविमीय गति मिलाकर एक सवाल आता है। तो इनके ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। नियत त्वरण, गुरुत्व के अधीन गति, विस्थापन, वेग और त्वरण, है ना, इस पर बेस आसान आसान से क्वेश्चंस आते हैं। साथ ही साथ द्विविमीय गति में आपेक्षित गति, इसका टी, एच और आर पर प्रश्न है ना, ये प्रश्न NEET 2022 में आया था, तो उसी प्रकार का प्रश्न हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं फिर से, बिल्कुल आसान फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस था। इसके अलावा वृत्तीय गति, तो वृत्तीय गति और इनको मिलाकर एक सवाल बनाया गया था NEET 2022 में। न्यूटन के गति के नियम, इसमें संवेग, रस्सी में तनाव और स्प्रिंग और साथ ही साथ घर्षण, ठीक है। मैं यहां पर मात्रक और मापन को अगर आप स्टार दोगे तो मैं मात्रक और मापन को, मात्रक और मापन को 5 में से 5 स्टार देना चाहूंगा कि हां ये बहुत ज्यादा जरूरी करना है, 100% करना। सरल रेखा में गति को आप 2 स्टार ले सकते हो और समतल में गति को भी या द्विविमीय गति को भी 2 स्टार। न्यूटन की गति के नियम 3 स्टार, इसमें ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मैं इंपॉर्टेंस बता रहा हूं आपको। इसके अलावा कार्य ऊर्जा और शक्ति, ये 4 स्टार, मतलब इसको तो बहुत अच्छे से करना ही करना है क्योंकि ये चैप्टर जो आगे भी काम आता है, स्पेशली इसमें संकट वाला पोर्शन और कार्य ऊर्जा प्रमेय।
इसके सवाल बनने ही चाहिए हमसे। घूर्णी गति, घूर्णी गति को भी तीन स्टार देंगे हम, और इसमें जड़त्व आघूर्ण सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से, और साथ ही साथ बलाघूर्ण, टॉर्क, इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत बार देखा गया है। इसके अलावा गुरुत्वाकर्षण बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, इससे सवाल शॉर्ट शॉर्ट आएंगे, और ये रहे गुरुत्वाकर्षण के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इसके अलावा ठोसों और देखो ठोसों के तरल और यांत्रिक, यांत्रिकी गुण है ना, तो ये ठोसों और होना चाहिए यहां पर, है ना, थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो ठोसों और तरलों के यांत्रिक गुण जो है इसको मैंने मिला दिया है, इसको मैं दो स्टार देना चाहूंगा। इन दोनों को मिलाकर कुछ इन टॉपिक से सवाल आते हैं, इसमें ज्यादा पृष्ठ तनाव और बर्नौली से सवाल आता है, और साथ ही साथ यंग गुणांक पर। इसके अलावा अगर हम तापीय गुण की बात करें तो तापीय गुण से भी सवाल आ रहा है। ये छोटा चैप्टर होता है, इसको भी आपको बढ़िया तरीके से करना होगा। इसमें चालन, के तुल्य और विकीर्ण के इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं। साथ ही साथ ऊष्मीय गतिकी, इससे शॉर्ट शॉर्ट सवाल आएगा। एक केमिस्ट्री में भी पढ़ते हो आप, फिजिक्स में भी पढ़ते हो, विभिन्न प्रक्रम, ये फ्लोट मतलब फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, और साथ ही साथ ऊष्मा इंजन, इससे महत्वपूर्ण सवाल आपको प्रैक्टिस करने ही होंगे, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। इसके अलावा सरल आवर्त गति, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, और इसमें ज्यादा पोर्शन आपको बेसिक पे देना है, मतलब एक्स वी ए मतलब विस्थापन, वेग, त्वरण, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, कुल ऊर्जा, इनके संबंध पर आजकल बहुत सवाल पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा इसमें भिन्न स्थितियों के लिए आपको भिन्न स्थितियों में सरल लोलक और स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम निकाय का आवर्तकाल निकालते आना चाहिए। अगर क्लास इलेवेंथ के आखिरी चैप्टर पे जाते हैं तो तरंग, तरंग में डॉपलर प्रभाव, प्रभाव सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से ऑर्गन पाइप और विस्पंद। इसके अलावा वेव्स के बेसिक इक्वेशन के क्वेश्चंस भी हम वैसे भी यह तरंग प्रकाशिकी में कवर कर लेते हैं, तो वहां पर भी इस पे सवाल आते हैं। क्लास ट्वेल्थ में बात करते हैं तो स्थिर विद्युतिकी में गाउस का नियम है ना, बाह्य विद्युत क्षेत्र में गतिमान आवेश और विद्युत द्विध्रुव। विद्युत द्विध्रुव बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको मैं पांच स्टार दूंगा, ये, ये सबसे अच्छे से होना चाहिए सभी का। इसके अलावा संधारित्र, संधारित्र पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट होता है, इस छोटा चैप्टर होता है, इस पे से आपको कोई भी टेढ़ा मेढ़ा सवाल या कभी कभार बहुत आसान सवाल भी आता है, जैसे बाईस में बहुत आसान सवाल आता है सी तुल्य का।
इसी के हिसाब से विद्युत धारा भैया, ये चैप्टर तो पूरा चैप्टर आपको बहुत अच्छे से करना है। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ऑलमोस्ट सारे ही टॉपिक लिखे हुए मैंने यहाँ पे विद्युत धारा के। और उसके अलावा चुंबकत्व, ये भी पूरा का पूरा पोर्शन सभी का बहुत अच्छे से होना चाहिए। ये इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहे। इसके साथ ही साथ विद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धारा, इन दोनों को मिलाकर मैंने बोला है, इसमें से है ना आपके दो सवाल ही आते हैं टोटल। तो इसमें जो सवाल आता है ज्यादातर वो V R M S, I R M S पे प्रश्न आता है, स्वप्रेरण, अन्योन्य प्रेरण पर, और उसके बाद में प्रेरित विद्युत वाहक बल पर सवाल। साथ ही साथ अब यहां से तो है ना, अब यहां से तो भैया हर एक चैप्टर जो है उसको पांच में से दस स्टार दे दो। ये तो रटना है, इसके सारे फॉर्मूले देखने और सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, ये चैप्टर कोई नहीं छोड़ेगा, है ना। मात्रक और मापन स्टार्टिंग के चैप्टर, ये आखिरी के तीन चार चैप्टर, ये ये हमेशा हमें बहुत बढ़िया तरीके से करने हैं कि इसमें लॉजिक कम लगता है और हमारे को क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। किरण प्रकाश की प्रिज्म, लेंस, प्रिज्म बहुत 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 इंपॉर्टेंट, लेंस और प्रकाश के उपकरण। इसके अलावा तरंग प्रकाशिकी में यंग द्वितीय स्लिट प्रयोग और ध्रुवण, ये तो मतलब इसमें बोलने की जरूरत नहीं है, ये आपको हंड्रेड परसेंट पूरा पूरा करना ही है। और ये तीनों चैप्टर मॉडर्न Physics के हंड्रेड परसेंट तरीके से पूरे अच्छे से होने चाहिए, परमाणु, प्रकाश का विद्युत प्रवाह और नाभिक। साथ ही साथ अगर हम अर्धचालक की बात करें तो ये चैप्टर भी पूरा इंपॉर्टेंट है। इसके बेसिक पे पीएन जंक्शन क्या होता है, है ना, और पीएन संधि क्या होती है, पी सेम, पी सेमीकंडक्टर क्या होता है, पी टाइप एन टाइप क्या होता है, इसके बेसिस पे थ्योरेटिकल सवाल आ रहे और आएंगे भी। और इसमें डायोड के साथ साथ लॉजिक गेट, तर्क द्वार, इस पे एक सवाल श्योर शॉट। तो मुझे उम्मीद है ये वाला वीडियो आपके बहुत काम का रहेगा और आप ये वीडियो अपने मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर करोगे और अपने स्कूल में, अपने जहां भी अगर कोचिंग वगैरह भी कर रहे हो तो कोई इशू नहीं है, हर एक दोस्त के साथ शेयर करो कि सबके पास प्रॉपर गाइडेंस होना चाहिए कि मजदूरी ना करे, हर कुछ ना पड़े या हर कुछ के सवाल ना लगाए, इजी सवाल लगाने, सिंपल कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस लगाने, बड़े सवाल नहीं लगाने हमको NEET के लिए। और, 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 और जो भी क्वेश्चन लगाएंगे वो तीन से चार स्टेप से बड़ा सवाल ना हो। बस बेसिक क्वेश्चन हमें जल्दी क्वेश्चंस करने आने चाहिए, एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चंस करने आने चाहिए, और ये रहे उनके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। तो मिलते हैं आने वाले समय में, तब तक के लिए बढ़िया से पढ़ते रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो और NEET के लिए all the very best. Thank you, tata, bye bye.